Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम यहाँ पे बहुत ही सिंपल इजीली बना सके ऐसा Hair Mask देखने जा रहे हैं जो आपके बालों को नरिश करने के लिए, कंडीशनिंग करने के लिए, अगर आपके हेयर्स ड्राई हो गए हो, रफ हो गए हो तो उसके लिए बेस्ट हेयर पैक है। आप इजीली घर पे बना सकते हैं। वो आज हम यहाँ पे देखने जा रहे हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एलोवेरा का जो Natural Aloe Vera का प्लांट रहता है उसमें लीफ जो रहती है वो निकाल के उसका जूस मैंने यहाँ पे मिक्सर में बना लिया है। एलोवेरा जेल जब आप घर पे प्लांट से बना रहे हो तो कौन सी केयर लेनी चाहिए, वीडियो मैंने बनाया है वो ज़रूर देखिए, वो केयर आप ज़रूर लीजिए। वो केयर लेके यहाँ पे मैंने ये जेल निकाल के लिया है। अगर आपके पास Natural Aloe Vera का प्लांट नहीं है तो आप यहाँ पे मार्केट से जो हम एलोवेरा जेल लाते हैं वो यूज़ कर सकते हो। इसमें मैंने टू टेबलस्पून कर्ड यानी कि दही यूज़ किया है। तो यहाँ पे मैं ऑयल्स भी यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने पहले आलमंड ऑयल लिया है, उसका मुझे हाफ टेबल स्पून या फिर नियर अबाउट वन, उससे थोड़ा कम ही लिया है मैंने, उतना लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट इसमें ऐड करना है ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल मुझे वन टेबल स्पून लेना है। आप सभी ऑयल की क्वांटिटी सेम लो तो भी चलेगा। नेक्स्ट इसमें मैंने कैस्टर ऑयल मिक्स किया है। कैस्टर ऑयल बालों की लेंथ के लिए, रीग्रो करने के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आपके बाल अगर झड़ रहे हो, हेयर फॉल है तो आप यहाँ पे ज़रूर कैस्टर ऑयल का यूज़ कीजिए। नेक्स्ट आपको इसमें यूज़ करना है ग्लिसरीन, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है बालों के स्मूथनेस के लिए। अगर फ्रिजी ड्राई हेयर्स हो गए हो तो वहाँ पे आप ग्लिसरीन पक्का यूज़ कीजिए तो बहुत ही अच्छा रहता है ग्लिसरीन यूज़ करना। नेक्स्ट मैं इसमें मिक्स करने जा रही हूँ विटामिन ई की कैप्सूल्स। मुझे यहाँ पे दो से चार विटामिन ई को बालों के लंबाई के हिसाब से आपको वहाँ पे डिसाइड करना है। एक्चुअली यहाँ पे हमने आलमंड ऑयल लिया है तो यहाँ पे मैं दो विटामिन ई के कैप्सूल्स यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए ये हमारे सारे कंटेंट्स इंग्रेडिएंट्स हो गए। यहाँ कोई भी यहाँ पे मैंने पाउडर यूज़ नहीं की है क्योंकि मुझे प्योर नरिशिंग के लिए, स्मूथनेस के लिए चाहिए बस, तो इसलिए मैंने सारे लिक्विड फॉर्म के जो इंग्रेडिएंट्स है वही यूज़ किए हैं। ये मैं मिक्सर में एक बार इसे पीस लूँगी, जिसकी वजह से सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से एक दूसरे में घुल जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे, पैक अच्छा बन जाता है। तो चलो पीस लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने मिक्सर के जार में इसे पीस के लिया था, तो इस तरह से ये पैक बन चुका है। अभी लगाने के लिए हमारा पैक रेडी है। तो इसे लगाने के बाद आपको पैंतालीस मिनट्स तक या फिर एक घंटे तक वैसे ही लगा के रखना है। उसके बाद माइल्ड शैम्पू और कंडीशनर से इस पैक को वॉश करना है। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये पैक आप ज़रूर बना के ट्राई करके देखिए। सबसे पहले तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। आपको ये पैक कैसे लगता है ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए, जिससे आपको अगले आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you and take care.